हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल में। सो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि आज NEET 2020 का जो राउंड वन का उसका रिजल्ट आ चुका है, जो फाइनल लिस्ट थी वो आ चुकी है दोस्तों, और वो आपको एमसीसी की ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगी। दोस्तों उसके साथ साथ मैं आपको इस वीडियो में ये डिस्कस करूंगा कि किस कैटेगरी की एक्सपेक्टेड cut off क्या गई है, कितने रैंक्स पे किस स्टूडेंट्स को कौन सा कॉलेज मिला है और उसके साथ साथ एमसीसी ने क्या बोला है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि एमसीसी ने एक ऑफिशियल नोटिस भी दिया है जिसमें उन्होंने ये बताया अगर आपको कोई मिस्टेक लगती है आपके रिजल्ट में, मीन्स कोई टाइपो एरर हो, या आपको लगता है कि आपकी रैंक के हिसाब से आपको दूसरा कुछ अलॉटमेंट हुआ है या आपने जिस कॉलेज को प्रेफर किया ही नहीं उसका लिस्ट में नाम है, तो उन्होंने एक मेल आईडी दिया, आप उस मेल आईडी पे जाके अपनी क्वेरीज पूछ सकते हो, वो आपकी क्वेरीज का रिजोल्यूशन करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको मेल आईडी दिखाता हूँ कि आपको किस मेल आईडी पे अगर आपका कोई भी कंसर्न हो आप उस मेल आईडी पे एमसीसी को मेल डाल के अपनी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन का कंफर्मेशन ले सकते हैं। सो दोस्तों, this is the official mail ID, आप देख सकते हो MCC result in query at the rate Gmail dot com. So ये बेसिकली उनका ऑफिशियल मेल आईडी है जिसपे उन्होंने लिखा है कि अगर आपको कोई भी कंसर्न हो, कोई भी क्वेरी, तो आप इस मेल आईडी पे अपना क्वेरी पूछ सकते हो। अब चलते हैं दोस्तों ऑफिशियल रिजल्ट पे कि फाइनल जो merit list है उस पर डिस्कस करते हैं और एक्सपेक्टेड cut off का डिस्कशन करते हैं। सो, दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि लगभग 300-400 डॉक्यूमेंट का ये पूरा पीडीएफ होगा, तो 403 पेजेस का ये पीडीएफ एमसीसी ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे रखा है। और दोस्तों इस पीडीएफ में उन्होंने बताया है कि किस रैंक पे कौन सा कॉलेज एलोकेट हुआ था, जो मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि ये फॉर्मेट होगा। तो दोस्तों सबसे पहले सीरियल नंबर है, उसके बाद रैंक्स है, उसके बाद अलोकेट कोटा है, उसके बाद इंस्टीट्यूट कौन सा कॉलेज मिला, कौन सा कॉलेज कौन सी कैटेगरी में मिला और कौन सा कॉलेज मिला और क्या कोर्स उसको अलोकेट हुआ है, और कैंडिडेट की कैटेगरी क्या थी और उसकी एलोकेशन कैटेगरी क्या थी, वो सारी चीज़ें यह है और एलोकेशन का रिमार्क यहाँ पे है। तो अगर हम बात करें टॉप रैंकर्स का, तो सबको पता है कि एम्स इस बार इंक्लूड हो गया, तो टॉप रैंकर्स हमेशा एम्स को प्रेफर करते हैं। तो दोस्तों जो टॉप कॉलेज रैंकर्स हैं उनमें ऑलमोस्ट सभी बच्चों ने एम्स लिया। अगर आप रैंक एट को देखोगे तो उन्होंने जिपमर कॉलेज एलोकेट हुआ है। और उसके बाद दोस्तों एआई की कोटा में एक स्टूडेंट ऐसा है जिसने पुणे का जो बीजेएमसी जो कॉलेज है वो पुणे का एलोकेट हुआ है। उसके अलावा जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन सबको एम्स का एलोकेशन हुआ है। उसके बाद दोस्तों देखते हैं कि इस बार जिन कैंडिडेट की 80 के आसपास रैंक्स थी उनको भी बड़े आराम से एम्स मिला है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देना चाहता हूँ कि जैसे दोस्तों ये ओबीसी का कैंडिडेट था, इसकी 78 के आसपास रैंक थी, 78 ऑल इंडिया एआईक्यू रैंक थी, उसको एम्स दिल्ली मिला। उसी प्रकार S C S T category में तो काफ़ी नीचे कैटेगरी तक मार्क्स तक आपको एम्स मिल जाता है। उसके बाद दोस्तों आप अगर आप बात करोगे कि उसके बाद दोस्तों दूसरे नंबर पे बच्चों ने जो एलोकेशन का प्रेफरेंस रखा वो जिपमर रखा, जैसे आप देख सकते हो। उसके बाद उसके वी एम एम सी जो कॉलेज है वो एलोकेशन में आया और लगभग एम बी बी एस के लिए काफ़ी बच्चों ने दिल्ली के कॉलेज की ही टॉप प्रायोरिटी पे रखे, या उसके साथ साथ जैसे अगर आप दूसरे दिल्ली के अलावा अगर हम देखें तो जैसे जिपमर है, उसको बच्चों ने काफ़ी प्रायोरिटी दी। तो जो टॉप कॉलेजेस गए हैं दोस्तों 200 रैंक के आसपास, उनमें आप अगर आप देखोगे तो 190 रैंक तक तो बच्चों ने एम्स और जिपमर में ही सारी सीटें फिलअप हो गई हैं। तो 190 टॉप 200 रैंक का मैंने आपको एनालिसिस बता दिया। अब चलते हैं दोस्तों कि ऑफिशियल cut off पे कि किसका क्या cut off गया है। तो जैसे कि मैंने आपको बोला था कि लास्ट ईयर 9150 राउंड वन का गया था, तो इस बार सीट बढ़ने की वजह से वो दस ग्यारह हज़ार तक जा सकता है। तो वही अप्रॉक्सीमेशन इस बार हुआ। मैं आपको दिखाता हूँ कि किस रैंक तक किस कैटेगरी को लास्ट एमबीबीएस में एलोकेशन हुआ है। तो दोस्तों अगर आप यहाँ पे देखोगे तो जो फर्स्ट बीडीएस का लोकेशन हुआ है इस बार, वो आपको ए आई क्यू रैंक में यहाँ पे दिख जाएगा दोस्तों। जिस कैंडिडेट का जनरल कैटेगरी का एक स्टूडेंट जिसकी ऑल इंडिया रैंक थी नौ हज़ार सात सौ उनतीस, उसको ए आई क्यू कोटा से गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज कोझिकोड का मिला और उसको बी डी एस का अलोकेशन हुआ। तो आप देख सकते हो कि जो सबसे पहला बी डी एस का स्टूडेंट है वो आया नौ हज़ार सात सौ उनतीस, बल्कि उसके बाद जितने बच्चे आए उनको काफ़ी को एम बी बी एस का लोकेशन हुआ। जैसे आप देख सकते हो उसके नीचे की रैंक के स्टूडेंट्स को, जैसे जिसकी नौ हज़ार सात सौ चौंतीस थी, उस स्टूडेंट को M B B S allocation हुआ। तो दोस्तों ये मैटर करता है कि आपने कौन सा कॉलेज फिलअप किया है नहीं किया। अब आप यहाँ पे खुद देखोगे कि जिस स्टूडेंट की नौ हज़ार सात सौ उनतीस रैंक थी उसको बी डी एस एलोकेट हुआ, बट उसके नीचे रैंक्स के जो स्टूडेंट थे वो सेम कैटेगरी से, जनरल कैटेगरी से थे, उन सबको एम बी बी एस हुआ। इसका मतलब इस स्टूडेंट्स ने जब चॉइस फिलिंग की तो सारे एम बी बी एस के कॉलेज यहाँ पे कंसिडर नहीं किए। तो उसकी वजह से आप देख सकते हो कि बच्चे की रैंक काफ़ी अच्छी थी, फिर भी उसने बी डी एस कॉलेज का उसको अलोकेशन मिला। उसके बाद दोस्तों अगर हम आगे बात करते हैं बी डी एस की, तो आप यहाँ पे देखोगे दोस्तों जनरल कैटेगरी में जिस कैंडिडेट की रैंक नौ हज़ार आठ सौ अट्ठारह थी उसको गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज जो कोझिकोड का वो कॉलेज मिला। उसके बाद की रैंक को जैसे अगर आप देखोगे तो ओबीसी यहाँ पे जनरल का लगभग आपको मिलेगा कि जनरल के स्टूडेंट्स इसके बाद आपको बहुत कम देखने को मिलेंगे, क्योंकि जो भी कैंडिडेट है तो अगर आप बोलोगे यहाँ पे तो लगभग 9800 के आसपास अगर किसी की रैंक है जनरल कैटेगरी से तो उससे ऊपर बच्चों को एमबीबीएस कॉलेज एलोकेशन हो गया है। तो हम जनरल कैटेगरी की बात बता रहा हूँ अभी ये मैं, अगर आपकी 9800 से ऊपर है तो आपको जनरल कैटेगरी से MBBS college A I Q round one में ही मिल गया होगा। अब बात करते हैं दोस्तों obc category का। अगर हम दोस्तों obc category की बात करें यहाँ पे तो मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ कि obc category की cut off इस बार एमबी जनरल से थोड़ी कम गई है। मतलब अगर रैंक में बात करें तो रैंक में ज़्यादा गई है। तो अगर आप देखोगे कि जितने भी जनरल के कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पे ए आई क्यू कोटा से दस हज़ार रुपये रैंक पे भी एम बी बी एस मिला। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो कि जिन बच्चों की जनरल में था, जैसे अगर आप ये देखोगे असम मेडिकल कॉलेज बच्चे को जनरल कोटे दस हज़ार सत्ताईस रैंक पे भी एम बी बी एस मिला। उसके बाद दोस्तों अगर हम आगे बात करते हैं तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देना चाहता हूँ कि लगभग जब ग्यारह हज़ार की रैंक का दायरा स्टार्ट हुआ, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो ग्यारह हज़ार रैंक अगर बच्चे की आ रही है तो ग्यारह हज़ार तक बड़े आराम से आपको एमबीबीएस मिल रहा है, उसमें कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर हम ग्यारह हज़ार पाँच सौ तक बात करें तो भी ग्यारह, अगर आप जनरल कैटेगरी में हो, अगर आपकी ग्यारह हज़ार के आसपास रैंक है तो आपको एमबीबीएस मिल जाएगा। और obc category में ग्यारह हज़ार से ऊपर रैंक पे भी बच्चों को एमबीबीएस मिल रह सकता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि स्टूडेंट्स को जो obc category के स्टूडेंट्स हैं उनको बड़े आराम से एमबीबीएस मिल रहा है। तो इस बार लगभग साढ़े ग्यारह हज़ार रैंक तक जनरल ओबीसी में एमबीबीएस कॉलेज बच्चों को एलोकेट हुआ है। और SC st category का आपको पता ही है कि ये राउंड वन में अगर आपकी रैंक तीस हज़ार तक भी हो तो भी बड़े आराम से एमबीबीएस मिल जाता है। दोस्तों ये है चार सौ तीन पेज का डॉक्यूमेंट। नेक्स्ट वीडियो में मैं आऊँगा आपके बाद फुल फुल अपडेट के साथ, जिसमें मैं आपको बताऊँगा कि एससी की फाइनल cut off क्या गई है, एमबीबीएस की, एसटी की गई है और वो किस कॉलेज के बच्चों को एलोकेट हुई है। तो दोस्तों ये थी अभी तक की रिजल्ट की अपडेट। अगर आपने अपना रिजल्ट नहीं देखा है और आपने काउंसलिंग में पार्टिसिपेट किया तो जाके अपना रिजल्ट चेक करिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ एक फाइनल cut off का एनालिसिस के साथ। तब तक मैं इसका एनालिसिस करूँगा फ्रेंड्स।